नमस्कार छात्रों, आज हम Hindi विषय देखने वाले हैं। Hindi विषय में हम देख रहे हैं वर्णाक्षर। वर्णाक्षरों में हमने पूरे स्वर भी देख लिए हैं और जो व्यंजन थे उसमें से हमने कौन से सीखे? क और ख। अभी उसके आगे जो आने वाले हैं ग और ग के आगे है घ, ऐसे दो वर्णाक्षर हम सीखने वाले हैं। तो पहले हम देखते हैं ग। देखो यहाँ पे जो लिखा है ये है ग। अभी ग से क्या होता है, चलो हम देखते हैं। अभी यहाँ पे Hindi विषय हम देख रहे हैं। Hindi में भी हम ग से गणपति बोल सकते हैं। अभी यहाँ पे चित्र में हमें क्या दिख रहा है? गमला। क्या है? गमला। ग से गमला, ग से गणपति, है कि नहीं? अभी गमला शब्द देखो, यहाँ पे गमला शब्द में ग कहाँ है? शुरू में। तो हमने क्या किया उसे? अंडरलाइन। तो गमला शब्द जब हम अधोरेखित करते हैं तो वो पहले स्थान पे इसलिए किया हमने, और क्या बोलेंगे? ग से गमला, ग से गमला। अभी जो भी चित्र देखेंगे और जिस जिस शब्द में जहाँ पे ग होगा उसे हम क्या करेंगे? अंडरलाइन। ओके, तो पहला हमने चित्र कौन सा देखा? गमला। ये गमला क्या होता है? एक अर्दन पॉट होता है जिसमें हम क्या करते हैं? छोटे छोटे पौधे लगाते हैं। कभी कभी ये शो के लिए होते हैं या कभी कभी हमारे यूज़ के होते हैं। अभी देखते हैं कि आगे का चित्र क्या है। अभी कौन सा प्राणी है इस चित्र में? सबने देखा है ना? क्या है ये? गधा। क्या है? गधा। अभी देखो, ये गधा शब्द देखो, ग से ही शुरू हुआ है। तो हम क्या कहेंगे? ग से गधा, ग से गधा, है कि नहीं? अभी देखो नेक्स्ट पिक्चर। अभी आपको एक एरो दिख रहा होगा। ये जो औरत है इसने अपने बालों में क्या लगाया है? गजरा। देखो यहाँ पे हम एरो देख रहे हैं, है कि नहीं? क्या है ये? गजरा। गजरा शब्द भी ग से शुरू होता है। देखो यहाँ पे हम अंडरलाइन करते हैं, ग से गजरा, ग से गजरा। हम ग से गजरा बोल रहे हैं, क्यों? क्योंकि शुरुआत ही ग से हुई है शब्द की, तो ग से गजरा। अभी और क्या होता है देखते हैं हम। अभी यहाँ है आग। क्या है? आग। अभी यहाँ पे आप क्या बोलोगे? ग से आग बोलोगे?
नहीं, क्योंकि ग कहाँ है? आखिरी में। शुरू में है क्या? नहीं। तो जो शब्द है आग, इसमें ग है दूसरे स्थान पे, तो हम कहेंगे सिर्फ आग। क्या कहेंगे? आग। ऐसे और भी शब्द मिलेंगे आपको कि जिसमें ग आया होगा, जो लास्ट में होगा या बीच में होगा, है ना? आप भी ऐसे ढूंढ सकते हो। और देखते हैं हम क्या है। देखो यहाँ पे और एक शब्द हम देख रहे हैं। कौन सा चित्र है इस पे? यहाँ पे हम देख सकते हैं ये बाग है। क्या है ये? बाग। हमारे घर के पीछे की साइड में या आगे की साइड में जो हम बगीचा बनाते हैं उसे ही बाग कहते हैं, जहाँ पे हम छोटे छोटे पौधे लगाते हैं, फूलों वाले, है कि नहीं, या फिर शो के, उसे बाग कहते हैं। और यहाँ पे देखो इस चित्र में हम क्या देख रहे हैं, ये क्या है? पूरी फूलों की बाग है। यहाँ पे एक, यहाँ एक पेड़ है, यहाँ एक पेड़ है, ये है फलों का पेड़। मतलब कौन सी बाग है ये? फूलों और फलों की। अभी बाग शब्द देखो, बाग शब्द में ग कहाँ है? दूसरे स्थान पे, आखिरी में आया है, है कि नहीं? अभी हम यहाँ पे ग से बाग नहीं कह सकते, सिर्फ हमें क्या कहना है? बाग। क्या कहना है? बाग। ओके, अभी हम देखने वाले हैं कि ग कैसे लिखा जाता है। ग लिखने के लिए आपको क्या करना है मैं आपको बताती हूँ। ग लिखने के लिए आपको एक हल्का सा कर्व निकालना है और ये कर्व होने के बाद उसे अंदर की साइड में टर्न करना है, राइट साइड में, और उसे स्टैंडिंग लाइन देनी है। ये हो गया आपका ग। स्लीपिंग लाइन देने के बाद फिर से देखो ग, क्या है ये? ग। आप भी ऐसा ही ग आपकी नोटबुक में फोर कॉलम एक पेज पे लिख सकते हो। नाउ नेक्स्ट, अभी जो आगे वाला अक्षर हम देखने वाले हैं घ। अभी घ से क्या होता है, चलो देखते हैं। घ से घर, घ से घर। अभी यही चित्र में हमें घर दिख रहा है, है कि नहीं? अभी घर शब्द देखो, घर शब्द में घ है शुरू में, घ से ही शुरुआत हुई है इस शब्द की, तो हम कहेंगे घ से घर, घ से घर। अभी देखो आगे क्या है चित्र में, घड़ी, है कि नहीं? अभी घड़ी शब्द भी हम देख सकते हैं जो घ से ही शुरू हुआ है, तो कहेंगे घ से घड़ी, घ से घड़ी। ओके, अभी देखो आगे क्या है, घड़ियाल। ये जो मगरमच्छ है, ये बड़े मुंह वाला होता है, इसे कहते हैं घड़ियाल, है कि नहीं? अभी घड़ियाल शब्द भी देखो ग से ही शुरू हुआ है, तो बोलेंगे घ से घड़ियाल, घ से घड़ियाल। आगे देखो क्या है चित्र में? मिट्टी से बना हुआ घड़ा। हम इंग्लिश में क्या कहते हैं? अर्दन पॉट, है ना? अभी यही घड़ा शब्द देखो, घड़ा शब्द में घ कहाँ है? फिर से शुरू में है, तो हम कहेंगे घ से घड़ा, घ से घड़ा। अभी आगे देखो क्या है। अभी यहाँ पे आपको जो दो चित्र दिख रहे हैं, क्या है उसमें? देखो इस चित्र में हम देख सकते हैं कि बहने वाला पानी है, यहाँ पे कृष्ण बैठे हैं, यहाँ पे जो राधिका है वो पानी लेकर जा रही है। मतलब कहाँ है वो? नदी किनारे वो पानी वहाँ से लेके जा रही, मतलब ये है पनघट। क्या है? पनघट, मतलब जहाँ पे औरतें पानी भरने के लिए आती है। अभी इस चित्र में भी देखो, यहाँ पे भी जो औरतें हैं वो पानी भरने के लिए इकट्ठा हुई है, इसे पनघट कहते हैं। क्या कहते हैं? पनघट। अभी पनघट शब्द में घ आया है तीसरे स्थान पे। यहाँ पे हम नहीं कह सकते कि घ से पनघट, नहीं, क्योंकि घ से शुरू है क्या? नहीं, सिर्फ हम यहाँ पे उसे अंडरलाइन करेंगे और पनघट ऐसे कहेंगे। ओके, पनघट, जहाँ औरतें पानी भरने के लिए आती हैं। पुराने ज़माने में एक ही जगह ऐसी होती थी कि गांव वाली सब औरतें वहाँ पे पानी लेने के लिए आते थे, तो उसे पनघट कहते हैं। ओके, आगे देखो अभी क्या है ये? मेघ। ये जो मेघ होते हैं उसमें बारिश का पानी समाया हुआ होता है और बाद में वो बूंदों के रूप में ज़मीन पे गिरता है, बारिश के रूप में ज़मीन पे आता है। अभी ये जो मेघ है, मेघ शब्द देखो, मेघ शब्द में घ कहाँ है? दूसरे स्थान पे, उस शब्द के आखिरी स्थान पे, तो हम यहाँ पे सिर्फ मेघ ऐसे कहेंगे। ओके, मेघ। अभी आगे देखो, आगे हमें देखना है कि घ कैसे लिखना है। घ लिखने के लिए आपको सिर्फ एक हल्का सा यहाँ पे कर्व निकालना है। देखो, एक हल्का सा कर्व होने के बाद बाद में आपको एक डीप कर्व निकालना है। Then उसे एक स्टैंडिंग लाइन ज्वाइन करनी है और ये होने के बाद उसे ऊपर एक स्लीपिंग लाइन ज्वाइन करनी है। ये हो गया आपका घ। फिर से देखो, हल्का सा curve, then deep curve, standing line, sleeping line, it's घ। ओके, तो आज हमने कौन से अक्षर सीखे? ग और घ।
Hindi के ग और घ ये दो अक्षर हमने देखे हैं। अब यही दो अक्षर आपको होमवर्क में राइट करने हैं। आपके Hindi के नोटबुक में राइट ग और घ in your Hindi notebook, okay. ग एक पेज पे फोर कॉलम और घ एक पेज पे फोर कॉलम, ऐसे आपको दो पेज लिखने हैं। सबको समझ में आया होगा ऐसी आशा करती हूँ। Thank you, bye.